अस्सलाम अलेकूँ, वेलकम टू मैथमेटिक्स विद कोडैनिक्स यहां आपको जीरो से बेसिक और बेसिक से अडवांस मैथमेटिक्स से सिखाई जाती है जो के डेटा साइंस और डेटा नेंसिस जैसी फील्ड्स के लिए बहुत जुरूरी है आज हम देखेंगे के number line क्या होती है और coordinate plane की से बोलते है देखते हैं जी, number line number line के से बोलते है एक horizontal line होती है जिसके सेंटर में 0 और राइट साइड पे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं लेफ्ट साइड पे नेगिटिव नंबर्स होते हैं अगर मैं राइट साइड पे मूव करूँ तो नंबर की वैल्यू इंक्रीज होती है वैल्यू इंक्रीज होती है लेफ्ट से राइट मूव करने में नंबर की वैल्यू इंक्रीज होती है और राइट से लेफ्ट मूव करने में नंबर की वैल्यू डिक्रीज होती है value decrease होती है अब ये trend समझाने का main aim ये है कि mostly समझा जाता है कि जितना number minus में बड़ा होगा उतनी ही उसकी value भी बड़ी होगी बड़ ये concept जो है गलत है इस concept को clear करना है कि जैसे जैसे numbers minus में बड़े होते जाते हैं उनकी value decrease होती जाती है और जैसे जैसे number minus में कम होते जाते हैं उनकी value increase होती जाती है ठीक है इसकी example ऐसे है कि minus 2 जो है greater than है minus 3 से ना कि minus 3 जो है वो greater than है minus 2 से ठीक है अब number line की definition कुछ इस तरीके से है a horizontal line that has equally spread number increments नमबर increments नमबर लाइन कौन सी लाइन है horizontal line that has equally spread number increment के जीए इस horizontal line पे सारे numbers equally increment के साथ बड़े हुए ठीक है जी इसके बाद आता है coordinate plane coordinate plane जो है वो बहुत ही important चीज़ है और बहुत ही आसान चीज़ है उसमें तीन चार concept क्लियर है हो जाएंगे तो आपने जरा उसको गौर से समझ रहे हैं नमबर लाइन देखा है हमने coordinate plane नमबर लाइन देखी है horizontal line vertical lines horizontal number line जो होती है उसको x-axis बोलते है vertical line को y-axis बोलते है जिस point पर ये दोनों meet करती है उसको origin बोलते है जिस point पर ये meet करती है उसको क्या बोलते है origin horizontal line को x-axis vertical line को y-axis जिस point पर ये meet करती है उसको origin बोलते है जैसे नमबर लाइन पर मैंने बताया था कि दर्म्यान से zero से दूसरी side पर अगर हम right side पर move करते जाएं तो positive values आती है one, two, three, four, five, up to so on और अगर हम right side से left side पर move करें तो negative values negative one, negative two, negative three, negative four, negative five and up to so on इसी तरह x-axis में zero से उपर जाएं तो positive values zero से नीचे आएंगे तो negative values negative one, negative two, negative three, negative four, negative five ठीक है इस portion में अगर आप देखें आप सारे को भूल जाएं सिरफ एक ये line को देखें और ये line को देखें तो यहां पे अगर हम point बनाना चाहें एक के इस box में कौन-कौन से number positive है और कौन-कौन से numbers negative है तो जब हम एक pair लिखते हैं पहले x की value and then y की value लिखते हैं तो दो numbers जब हम pair की सूरत में लिखते हैं इसको coordinate pair बोलते हैं coordinate pair इन points को coordinates बोलते हैं इन points को individually points को coordinates बोलते हैं और जब हमने दो points को कठा करके लिखने हैं उसको coordinate pair बोलते हैं क्या बोलते हैं coordinate pair ठीक है अब coordinate pair अगर हमने देखना है कि इस box में इसको अगर आप फरजी है किदर से भी लाइन लगा लें उपर से भी लगा लें तो यह box बन जाता है कि यहाँ पे कौन कौन से number positive है और कौन कौन से negative है तो अगर यहाँ पे मैं देखों इस सारे को ignore करके तो यहाँ पे इस line पे positive है x-axis पे इसका मतलब x भी positive है यहाँ पे और y यहाँ पे देखें तो यह भी positive numbers है इसका मतलब y भी यहाँ पे positive है अब इस side पे देखने यह इतने area को बाकी को भूल जाए तो इसमें x जो है यह वाली value यह सारी negative है इसको negative x बोल देंगे और उपर जो values है यह positive में है y इसको negative x और y प्लस y बोल देंगे यहाँ पे आए तो यहाँ पे x भी negative है और y भी negative है इसका मतलब x की value भी negative में और y की value भी negative में अगर मैं लास्ट वाले साइड पे आऊँ तो यहां पर X की value positive आएगी यह positive है यहां पर Y की value negative आएगी यह coordinate pair जो है हमें यह बताते हैं किस किस portion में कौन-कौन से number positive है और कौन-कौन से number negative है अच्छा जी अब मैं इसको पहले portion बोल रहा था तो ये दो points जहां पे positive और मतलब negative का एक pair जैसे हमने बना के रख लिए कि यहां पे यह value positive और यहां पे यह वाली negative आएगी इन sides को या in parts को quadrants बोलते हैं इनको क्या बोलते हैं? Quadrants इसको बोलेंगे quadrant one इसको बोलेंगे quadrant two ये है जी quadrant three Roman numbers में लिखने इसको बोलेंगे quadrant four हमारे four quadrants बन रहे है first quadrant में दोनो positive values आएगी second quadrant में negative का x और positive y value आएगी third quadrant में negative x और negative y आएगी fourth quadrant में positive का x और negative की y value आएगी ठीक है? यहां तक clear next है जी x intercept और y intercept अगर तो एक graph की line इस तरीके से जाए कि वो जाते जाते हमारे किसी भी point पे x को meet कर जाए let's suppose यह three है यहां पे meet कर जाती है अगर कोई graph की line x को meet करके pass out होती है तो जिस point पे वो pass out meet करके गुजरती है उस point को intercept बोलते हैं और अगर यह x axis को pass out करके गुजरी है meet करके गुजरी है उसको x intercept बोल देंगे और अगर कोई point graph में कोई graph की line जो है graph का वो point जो y axis को meet करके गुजरता है सोरी जो y axis को meet करके गुजरता है तो वो point जो है उसका उसको तो डिट आच मे कर रहे है तो इसको intercept बोल देंगे य पे कुँए य एक्सिस को मीट कर रहे है तो इसको य इंडर सप्टबो हो देंगे ठीक है जी तो मेरी कौम के नौजवानों आज हमने बहुत ही इंटरस्टिंग टॉपिक को डिसकस किया है जिसमें हमने नंबर लाइन को देखा कौाडिनेट प्लेइन को देखा कौाडिनेट प्लेइन में जो दो नंबर लाइन होती है उन नंबर लाइन की वज़ा से जो कौाडिन्स की पार्टिशन होती है हमने उसको देखा कि इनमें कौन सी वैल्यू पॉजिटिव कौन सी नेगिटिव आती है coordinate pair को देखा X और Y intercept को देखा Codenix को सब्सक्राइब करें और ऐसे और lecture जो सुनने के लिए YouTube पर और Google पर Mathematics with Codenix सर्च करें अल्ला ने के बाद